हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
Delhi के अस्पतालों में सिर्फ Delhi वालों का इलाज होगा, इस फैसले को एलजी ने बदल दिया और उसके बाद से राजनीति शुरू हो गई है। हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी Delhi प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष गुप्ता जी, Adesh Gupta जी। आदेश जी, केजरीवाल ने सीधे तौर पर हमला किया है एलजी पर और उन्होंने कहा है कि Delhi के लोगों की समस्या बढ़ा दी है एलजी ने अपने आदेश से।
समस्या तो Delhi की सबसे ज्यादा तो केजरीवाल जी ने बढ़ाई हुई है। जिस तरह वो corona महामारी के संकट को निपटने में जो उन्होंने लापरवाही बरती है, उसके लिए Delhi वाले उन्हें कभी माफ नहीं करेंगे। आज Delhi में लोग तड़प रहे हैं, Delhi में अस्पतालों में उनको इलाज नहीं मिल रहा, बेड नहीं मिल रहे हैं, उनकी टेस्टिंग तक नहीं हो पा रही है। और ऐसे में जब Delhi के मुख्यमंत्री साहब बयान बार बार बदलते हैं, पहले उन्होंने कहा हमारे पास कोई कमी नहीं रहेगी, तीस हजार बेड उपलब्ध हैं। अब वो तीस हजार बेड कहाँ हैं? वो तीस हजार बेड कहीं नहीं है, इकतीस सौ मात्र बेड हैं। तो इस तरह की जो अपनी कहीं ना कहीं अपने फेल्योर को डाइवर्ट करना चाहते हैं, अपनी नाकामियों को, मुद्दों को इधर उधर लेकर वो बातों को डाइल्यूट करना चाहते हैं, ये उनकी शुरू से टैक्टिस रही है कि वो अपनी नाकामी को दूसरे के सिर फोड़ना चाहते हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आपने अभी तक क्वारंटाइन सेंटर कितने बनाए? आपके पास इतनी व्यवस्था है, इतने स्टेडियम है, स्कूल हैं, वहां क्वारंटाइन सेंटर बना देते, लोगों को दिक्कत नहीं होती। Delhi में घर छोटे हैं, अगर वहां होम क्वारंटाइन होगा तो पूरे पूरे घर corona पॉजिटिव होंगे। तो ये बहुत सारी समस्याएं जिसको अगर Delhi सरकार, Delhi की मुख्यमंत्री साहब सिंसियरली करते तो मैं समझता हूं कि आज ये Delhi की हालात नहीं होते। और रही बात जो बाहर से आने वालों की, तो Delhi से जो बाहर के लोग हैं, Delhi में इस समय पूरे देश में पेंडेमिक है और पूरे देश में पेंडेमिक होने के कारण ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी नहीं काम कर रहा। लोग Delhi पास के जितने नेबरिंग स्टेट है, चाहे उत्तर प्रदेश हो, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, वहाँ ऑलरेडी व्यवस्था इतने बड़े स्टेट हैं और वहाँ यहाँ से कम केसेज हैं। अगर ये सारे के स्टेट मिला लिए जाएं उससे भी कम केसेज होंगे वहाँ पर। तो
आप, आप मानते हैं ये पॉलिटिकल स्टंट है जो कि सिर्फ Delhi के लोगों को ही Delhi में इलाज मिले, ये उनका पॉलिटिकल स्टंट है?
बिल्कुल। और आखिर Delhi में कौन लोग रहते हैं? Delhi में आज बहुत सारे ऐसे लोग काम करते हैं जो बाहर के स्टेट में रहते हैं लेकिन Delhi में काम करते हैं। तो आप बाहरी समझकर, अगर कोई बाहरी समझकर इलाज नहीं करेंगे। और कोई, मैं कहता हूं, अच्छा एक बात बताओ, हॉस्पिटल में कोई व्यक्ति जाता तो क्या उससे पहले ये पूछा जाएगा कि आप किस स्टेट के हो? तो ये कहीं ना कहीं आप अपना काम कीजिए ना, आप Delhi के लोगों को बचाइए जो जरूरत है। लोग तड़प रहे हैं, लोग ट्वीट कर रहे हैं, लोग हमारे पास फोन कर रहे हैं कि भाई हमें इलाज नहीं मिल रहा, हमें हमें फीवर आ गया, हमारा टेस्ट नहीं हो रहा, हमें दिक्कत हो रही, एम्बुलेंस नहीं आ रही। तो ये जो परेशानी है उनको आप मैनेज कीजिए, उनको संभालिए। Delhi के लोगों को बचाने की जिम्मेदारी है उसको पूरा कीजिए। और भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे पे कोई राजनीति नहीं करना चाहती, लेकिन जो Delhi के मुख्यमंत्री कर रहे हैं वो Delhi की जनता इस चीज को जान चुकी है, वो एक्सपोज हो चुके हैं पूरी तरह से कि उनका समस्या के समाधान में कोई इंटरेस्ट नहीं, समस्या के डाइवर्जन में ज्यादा इंटरेस्ट है।
आपको लगता नहीं कि जिस तरह से बयानों की बमबारी इधर उधर से होना शुरू हो गई है, कहीं ना कहीं Delhi उसमें सफ़र कर रहा है, क्योंकि ये राजधानी है, Delhi केंद्र की भी राजधानी है, राज्य होने के नाते केंद्र की भी तमाम जिम्मेदारियां हैं, तो उससे तो आप बच नहीं सकते। तो आपको लगता नहीं कि इस समस्या में बयानबाजी के बजाय केंद्र सरकार फिर से एक बार पहल करके मुख्यमंत्री के साथ वार्ता करके इस समस्या को सॉल्व करे?
देखिए, मैं ये मानता हूँ भारतीय जनता पार्टी ने बहुत अभी तक सकारात्मक रुख अपनाया है। पिछले दो महीने से हम लोग सरकार बिना सरकारी सहायता के गरीब मजदूर जरूरतमंदों की सेवा सहायता लगभग एक करोड़ लोगों तक हमने भोजन राशन खाद्यान्न पहुंचाया है। इकतीस लाख लोगों को भोजन राशन की किट दी है और कहीं ना कहीं ये सोच के किया कि भारतीय जनता पार्टी सेवा की भावना से काम कर रही है। इस समय हमें महामारी से लड़ने की जरूरत है, ना कि किसी तरह राजनीति करने की जरूरत। लेकिन ये राजनीति की शुरुआत आखिर की किसने? आप इस महामारी के समय अगर आप निर्णय ऐसे देंगे, ऐसे आदेश देंगे जो जिसमें राजनीति की गंध आती है, राजनीति की बू आती है, तो राजनीति तो आपने शुरू की। हम तो सिर्फ उनसे ये कहना चाहते हैं कि आप राजनीति मत करिए, जमीन पर काम करिए, Delhi के लोगों की सेवा कीजिए। इस समय महामारी का समय और भारतीय जनता पार्टी हर संभव मदद करने के लिए तैयार है।
धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। ये थे Adesh Gupta, साफ तौर पे कह रहे हैं कि Delhi में Delhi के मुख्यमंत्री और उनकी पार्टी सिर्फ राजनीति कर रही है, भाजपा का सकारात्मक रुख है और हर तरह की मदद करने के लिए हम लोग तैयार हैं। कैमरामैन रवीश के साथ नीरज पांडे, एबीपी न्यूज़, Delhi.
ये है एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।